This is the best recipe to make soya chaap. सबसे पहले लेना है तेल, उसमें डालना है जिंजर और गार्लिक, साथ में प्याज। ऊपर से हम जीरा डाल देंगे, थोड़ा सा नमक और धनिया पाउडर। साथ में हमें लेने हैं चार तरह के खड़े मसाले। एंड इसके बाद हम डालेंगे ढेर सारा काजू। जब ये मसाला भुन जाए तो आपको इसमें टमाटर डालना है और ढक के पकाना है। इसके बाद ये कुछ ऐसा लगेगा। Then you have to add हरी मिर्च, लाल मिर्च और हल्की सी चीनी। गैस ऑफ करके दूसरे बर्तन में इसे ठंडा करो। नेक्स्ट मिक्सी में दही, पनीर, हमारा भुना और मसाला अच्छे से ग्राइंड करके छान लेना है। इसके बाद हम तेल लेंगे, उसमें देगी मिर्च डालेंगे एंड हमारा भुना हुआ मसाला, थोड़ा सा गरम मसाला डालेंगे फॉर that test and पानी वाला दूध for the gravy. Side by side ना कढ़ाई में तेल डाल के soya chaap को डीप फ्राई कर लेते हैं जब तक इसका इतना सुंदर गोल्डन कलर ना आ जाए। ठंडा होने के बाद इसकी स्टिक निकाल के छोटे छोटे पीसेस में काट के सीधा gravy में डाल देते हैं। इसको एक बॉयल आने तक पकाते हैं। उसके बाद ग्रेटेड पनीर डालेंगे, गरम मसाला डालेंगे and garnish it with a lot of dhaniya. And my favourite gravy soya chaap is ready. If you try this recipe please let me know.